बहुत ही दुख की घड़ी है, दुख का समय है। हमारे बीच से एक बहुत ही संगीतज्ञ संगीतज्ञ, संगीत सम्राज्ञी लता जी का हमारे बीच से चले जाना ये अत्यंत शोक का विषय है। और हमारे हिंदुस्तान के लिए ये बड़े शोक का दिन है, क्योंकि ऐसे बड़े लोगों का, गुणवानों का संसार से चला जाना ये क्षतिदायक होता है। और ये संगीत की जो दुनिया है, संगीत की दुनिया में सबसे बढ़कर और इनको संगीत के आधार पर कई प्रकार के पुरस्कार मिले, लेकिन सर्वोच्च पुरस्कार जो था वो भारत रत्न था और उस भारत रत्न पुरस्कार से भी इनको नवाजा गया था। इनकी शैली गाने की अपने आप में बड़ी विचित्र थी, विलक्षण थी और ये बात हम सबको एक मजबूर कर देती है उनके प्रति आकर्षित होने के लिए। आपने देखा होगा कि ये जो इनका निधन है, इनका निधन केवल किसी एक परिवार के लिए नहीं है। ये मैं तो समझता हूँ कि पूरे भारतवर्ष के लिए और पूरी दुनिया में जो लोग इनके गानों से प्रसन्न होते थे और उन सब के लिए ये एक दुख की घड़ी है। ऐसे समय में मैं ये कहूँगा कि इस प्रकार के ये अवतारी पुरुष होते हैं और संगीत के अवतार के रूप में अवतरित हुए। और कैसी एक संजोग की बात है कि कल बसंत पंचमी थी। बसंत पंचमी की अधिष्ठात्री देवी जो है वो सरस्वती है और सरस्वती जो है संगीत की अधिष्ठात्री देवी है। और उसी दिन उसी दिन को लेकर के ये इन्होंने इस जीवन से प्रयाण किया है और ये कितना बड़ा दिन है। इससे ये प्रतीत होता है कि सरस्वती माता जी जो हैं वो इनके प्रति एक ऐसी श्रद्धान्वित हैं और ऐसा मालूम हो रहा है कि जो जाता है वो अवश्य आता है। इसलिए हमारा यह मानना है कि ये अवश्य ही फिर दोबारा आएंगी और जिस प्रकार संगीत की पूरे जगत को इन्होंने अपने संगीत से एक लाभान्वित किया, आनंदित किया, वो वास्तव में फिर ये उसी प्रकार आ, आकर के आनंदित होंगी। मैं इस मैं दुख के समय में इनको श्रद्धांजलि देने से पहले ये कहूँगा कि देखिए, एक बार उन्नीस सौ बासठ की बात है या उन्नीस सौ पैंसठ की, और युद्ध लगा हुआ था पाकिस्तान के साथ। हमारे कई वीर योद्धा जो थे वो अपने प्राणों की आहुति भी दे रहे थे। और उस समय इन्होंने एक गाना गाया था कि ए मेरे वतन के लोगों, जरा आंख में भर लो पानी, जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी। इस सारे गाने को सुन करके उस समय जहाँ तक मैं समझता हूँ कि पंडित जवाहरलाल नेहरू थे और उनकी आंखों में भी आंसू आ गए थे। उन जो एक योद्धा थे, उन योद्धाओं के प्रति इस प्रकार का गाना गाना और अभिभूत होना ये एक बड़ी बात थी। ऐसे हमारे डुग्गर देश में भी ये एक ऐसे गाना जो थे इन्होंने किए हैं कि जैसे कि एक वो एक बसंत के समय में ऐसा एक गाना गाया था इन्होंने कि मुझे अब स्मरण नहीं आ रहा है, और डोगरी में गाना गाया और डोगरी में गाना गा करके एक हमारे इस डुग्गर प्रदेश को भी अपनी वाणी से अलंकृत किया, अलंक सुशोभित किया और प्रत्येक व्यक्ति जो था उनकी गाने से एक प्रसन्न होता था। मैं ये कहूँगा कि जिस समय प्रत्येक मनुष्य बहुत बड़ा हो, छोटा हो, लेकिन उसकी उसका उसका निधन अवश्य है। और न जायते म्रियते वा कदाचित् नायं भूत्वा कुतश्चित् वा न भूयः अजो नित्या शाश्वतोऽयं पुराणो न हन्यते हन्यमाने शरीरे। ये शरीर जो है वो, ये यदि भी अनित्य है, शरीर नश्वर है, लेकिन आत्मा जो है वो नित्य है, अजर है और अमर है। जिस समय हमारे वस्त्र खराब हो जाते हैं तो हम नए वस्त्र पहन लेते हैं, उसी प्रकार वह परम परमात्मा का जो अंश हमारे बीच में आत्मा है, जब वो शरीर में रहने के लिए थोड़ा सा कष्ट अनुभव करता है तो वो दूसरे शरीर को धारण कर लेता है। मैं इस समय इस पुण्यात्मा को मैं एक कहूँगा कि मेरी ओर से इस दिवंगत आत्मा को श्रद्धांजलि हो और उस श्रद्धांजलि से इनका जो दिवंगत होना जो है, इनकी आत्मा को सुख और शांति प्रदान करे। और इनकी जो परिवार के लोग हैं, उन परिवार के लोगों के लिए बहुत बड़ा ये सदमा है, बहुत बड़ा एक दुख है। और परिवार के लोग भी उस इस दुख को सहन करने की शक्ति प्राप्त करें भगवान से। और मैं भगवान से प्रार्थना करूंगा कि इस दिवंगत आत्मा को सुख शांति प्रदान करें और परिवार के लोगों को इस असह्य दुख को सहन करने की शक्ति प्रदान करें। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करता हुआ उनको प्रणाम करता हूँ, नमस्कार करता हूँ। धन्यवाद।
टेक वन अब आपके व्हाट्सएप पर। व्हाट्सएप करिए हाय nine seven two eight two five three six six three पर।